हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे दोस्तों ट्वेल्व दिसंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। अब बहुत इंटरेस्टिंग हो गया है देखिए आईपीओ मार्केट, क्यों? बिकॉज कह सकते हैं कि जिस प्रकार की लिस्टिंग्स हो रही है वो दिखाता है कि एक्शन जो है वो डेफिनेटली अभी ज़्यादा नहीं बन रहा है। आज जिस प्रकार से Uniparts India दोस्तों लिस्ट हुआ है ये दिखाता है कि आईपीओ में भी अभी दिक्कतें हैं, बहुत ज़्यादा स्लो एक्शन है। डेफिनेटली आईपीओ मार्केट के अंदर कोई पैसा नहीं बन रहा है। स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ only for main line, not for the S M Es. S M Es में तो पैसा देखिए लगातार बन रहा है, बट मेन लाइन के अंदर पैसा जो है वो डेफिनेटली थोड़ा सा मिसिंग है। तो इस वीडियो में बात करेंगे जितने भी मेन लाइन I P Os है plus S M Es I P O है जो अभी खुले हुए हैं उनकी ग्रे मार्केट के ऊपर। आज से दो नए आईपीओ ओपन हुए हैं, ABANS and SULA VINEYARDS। तो कितना करंट सब्सक्रिप्शन आ चुका है, करंट ग्रे मार्केट क्या है, सब ये जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो एक महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, तो पूरा आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, पहली बार अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले ABANS HOLDING के बारे में बात करते हैं। तो ABANS HOLDING आज से ये इशू खुला है, चार दिन तक ओपन रहेगा, यानी ट्वेल्थ, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन, तो चार दिन ये ओपन है। Two fifty six to two seventy का प्राइस बैंड है, दो रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, three forty five point six zero crore का पूरा ये इशू है। B S E N S E दोनों पर लिस्ट होगा, फिफ्टी फाइव शेयर्स मिलेंगे। अभी तक का सब्सक्रिप्शन कितना है? अभी तक का सब्सक्रिप्शन बहुत कम है। एंड अब एक बात दोस्तों इस आईपीओ के अंदर समझनी पड़ेगी कि जहाँ पे पैसा नहीं बन रहा है वहाँ पे डेफिनेटली अवॉइड करके चलना पड़ेगा। सी, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया बिकॉज जो अच्छे आईपीओज भी है, जहाँ पे आप देखिए Q I B sixty seven sixty seven times पैसा लगाया था क्यू आई बीज ने, और वो आईपीओ आज दोस्तों डिस्काउंट में खुला, अभी भी नीचे ही चल रहा है। तो ये दिक्कतें हैं। और फिर ऐसे आईपीओ में तो बिल्कुल ही ना लगाए जहाँ पे इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं है। तो Q I B zero times, N I I zero times, retail category point zero seven times, and बिल्कुल भी इस आईपीओ के अंदर पैसा नहीं आ रहा है zero point zero four times. And यही है कि देखिए ऐसे आईपीओ के अंदर पैसा ना लगाए जहाँ पे पैसे बनने की श्योरिटी नहीं है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए श्योरिटी तो डेफिनेटली है नहीं कहीं भी, ये भी अपना आप में एक सच है, क्योंकि Uniparts India में ग्रे मार्केट जितना ऊपर दिखा रहा था आज अनडाउटेडली उसके आसपास कहीं भी लिस्टिंग नहीं हो पाई। तो ये दिक्कतें हैं जो डेफिनेटली अभी बहुत बड़ा कंसर्न बनी हुई है। फ्रेंड्स, जो दूसरा आईपीओ आज ओपन हुआ है वो है SULA VINEYARDS, twelve to fourteen, यानी ये तीन दिन का इशू है। Three forty two three fifty seven का प्राइस बैंड है, दो रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, नाइन सिक्सटी करोड़ का इशू है। पूरा का पूरा नाइन सिक्सटी करोड़ का नहीं आएगा बिकॉज उसमें से कुछ एंकर इन्वेस्टर्स ने भर दिया है। B S E N S E दोनों पर लिस्ट होगा और फोर्टी टू का यहाँ पर लॉट साइज रखा गया है। आ, दोस्तों इशू जो है वो अभी तक करीबन point two three times retail category उधर सर्वाइव सब्सक्राइब कर दिया गया है, जिसमें जो एच एन आई कैटेगरी है zero point zero four time subscribe हुई है। और कुल मिलाकर दोस्तों ये इशू अभी तक point one three time subscribe हो गया। तो यहाँ पर भी देखना पड़ेगा कि किस प्रकार का पैसा निकल के आता है। ऑलमोस्ट सिक्स फिफ्टी करोड़ के आसपास का जो इशू है वो बचा हुआ है। अगर आप सबको देख लेंगे तो सिक्स सेवेंटी टू करोड़ का टू बी प्रिसाइज। तो यही है कि हाँ, ये इशू तब भी ठीक करना चाहिए ABANS HOLDING के मुकाबले। तो अगला आईपीओ दोस्तों LANDMARK CARS का। LANDMARK CARS IPO भी ओपन होने वाला है कल से। आज ये एंकर इन्वेस्टर्स के लिए ओपन होगा, तो आज एंकर बुक कितनी भरती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा समझना। तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में ये इशू ओपन होगा। Four eighty one to five o six का कंपनी ने प्राइस बैंड रखा है। पाँच रुपये की इसकी फेस वैल्यू है। पाँच सौ बावन करोड़ का दोस्तों ये इशू है जो आपको B S E N S E दोनों पर लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। ट्वेंटी नाइन शेयर्स आपको मिलेंगे एक लॉट के अंदर। तो आज एंकर बुक कितनी भरती है वो हमारे लिए बहुत इंटरेस्टिंग होगा देखना। अब दोस्तों मेन लाइन से एस एम ईज पे आते हैं, तो एस एम ईज वो है जो डेफिनेटली निराश नहीं कर रहे हैं अपने इन्वेस्टर्स को, जिनको भी allotment आ रहा है वो डेफिनेटली पैसा बना रहे हैं। P N G S Gargi fashion jewellery I P O, आप आज इस आईपीओ का थर्ड डे है, कल इसका आखिरी दिन रहेगा। तीस रुपये का इसका प्राइस बैंड है, दस की फेस वैल्यू है और एक लॉट के अंदर आपको फोर थाउजेंड शेयर्स मिलेंगे जो सिर्फ बी एस ई पर लिस्ट होंगे। दोस्तों अभी तक का सब्सक्रिप्शन जो है वो ऑलमोस्ट कह सकते हैं ट्वेंटी टू टाइम्स के आसपास आ चुका है। ठीक है, because अगर आप तीन दिन का कंपैरिजन करेंगे तो आज दस टाइम ज़्यादा बढ़ चुका है ये इशू, जिसमें रिटेल कैटेगरी ने जितना लगाया था नाइनटीन टाइम्स, आज थर्टी एट टाइम्स के आसपास हो चुका है। तो ये अपने आप में बहुत बढ़िया बढ़ते जा रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। Six point seven nine times जो है वो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो N I I category, H N I category है वो बढ़ चुकी है, बट मोस्टली उनका पैसा आखिरी दिन आएगा, तो यहाँ पर तो सब्सक्रिप्शन बढ़िया ही आ रहा है। अगला दोस्तों जो इशू है वो है All E Technologies. अब इस इशू का भी आज सेकंड है, कल ये बंद हो जाएगा। नाइन्टी रुपीज़ का प्राइस बैंड है, फोर्टी एट करोड़ का ये इशू है जो सिर्फ आपको एन एस ई पे लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। सिक्सटीन हंड्रेड का लॉट साइज है। अब देखिए इशू भी काफ़ी बड़ा है, फोर्टी एट अगर आप करोड़ का शेयर्स आईपीओ देखेंगे तो बहुत कम आईपीओ आते हैं जो इतनी वैल्यू के होते हैं, तो ये आया है, मतलब एस एम ईज की बात कर रहा हूँ। अभी तक दोस्तों सब्सक्रिप्शन के मुताबिक ये एट टाइम सब्सक्राइब हो गया, जिसमें रिटेल कैटेगरी ने एटीन टाइम्स, क्यू आई बीज ने one point four zero times, N I Is ने सिक्स पॉइंट जीरो नाइन टाइम्स और कुल मिलाकर ये इशू जो है वो eight point one two times subscribe हो गया है। जिसमें जो आ, दो दिन का आप कंपेरिजन देखेंगे तो आज ठीक ठाक पैसा आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है by H N Is and retail category. Again Q I Bs जो होते हैं वो पैसा नहीं लगाते हैं ज़्यादा एस एम ईज़ के अंदर, तो ज़्यादा क्यू आई बीज पोर्शन भरने की उम्मीद भी मत रखिएगा। मतलब ये है कि बीस से तीस टाइम अगर सब्सक्राइब हो जाती है तो वो बढ़िया सब्सक्रिप्शन आ जाएगा बाय the Q I Bs. अब दोस्तों देखते हैं ग्रे मार्केट। तो grey market Dronacharya aerial innovations की सिक्सटी थ्री रुपीज़ पे आ चुकी है, वन वन सिक्स परसेंट के आसपास दिखा रहा है लिस्टिंग गेन, एक लाख पाँच हज़ार सब्जेक्ट टू रेट से। तो ये इशू दोस्तों कल से ओपन होने वाला है, इसका प्राइस बैंड फिफ्टी फोर का है, ये बात ध्यान रखिएगा। पंद्रह तारीख तक ये खुला रहेगा। LANDMARK CARS कल से खुलने वाला है, thirty two rupees grey market है, फाइव फाइव ओ सिक्स का फाइव थर्टी एट पे अभी दिखा रहा है, बट अगेन यही कि छः परसेंट के पीछे कि जाए ना जाए, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। अगला है ABANS HOLDING, बाईस रुपये ग्रे मार्केट हो चुकी है, दो सौ सत्तर का इशू टू नाइन्टी टू तक दिखा रहा है कि लिस्ट हो सकता है, यहाँ पे भी आठ परसेंट ही है, तो यही कि आठ परसेंट कब तक बने रहेंगे वो अपना आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। SULA VINEYARDS ग्रे मार्केट तो यहाँ पर भी बेहद डाउन है, पच्चीस रुपये इसकी दोस्तों ग्रे मार्केट पहुंच चुकी है, थ्री फिफ्टी सेवन का इशू थ्री एटी टू तक लिस्ट हो सकता है, सात परसेंट का लिस्टिंग गेन दिखा रहा है, तो बहुत पुअर अभी लिस्टिंग गेन जो है वो नजर आ रहे हैं सारे मेन लाइन I P Os के अंदर। फिर आता है P N G S Gargi fashion, पचास परसेंट दोस्तों ग्रे मार्केट हो गई है, पंद्रह रुपये पे पहुंच गई है, पैंतीस हज़ार सब्जेक्ट टू रेट से, थर्टी का इशू फोर्टी फाइव तक आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिल सकता है।
All E technologies seventy rupees दोस्तों करंट ग्रे मार्केट पहुंच चुकी है, एटी थाउजेंड यहाँ पर सब्जेक्ट टू रेट्स हो चुकी है, नाइन्टी का इशू वन सिक्सटी तक लिस्ट हो सकता है, seventy seven point seven eight percent का listing gain, massive listing gain. Arham technologies thirty nine rupees दोस्तों करंट ग्रे मार्केट आ गई है, जरूर ग्रे मार्केट में थोड़ी सी गिरावट आई है बट सब्जेक्ट टू रेट्स अभी भी स्टेबल है नाइन्टी फाइव थाउजेंड पे, फोर्टी टू का इशू एटी वन पर लिस्ट हो सकता है, ये यहाँ पर बिल्कुल माना जा रहा है। और भी दोस्तों दो तीन नए S M E I P O है जो ओपन होंगे इसी वीक के अंदर। ग्रे मार्केट अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है, जो नाम है उनके वो है दोस्तों पहला अरिहंत अकेडमी, हमने कल इसके बारे में डिटेल में बात भी करी थी। Sixteen to twenty first of December के बीच में खुलेगा, नब्बे रुपये का प्राइस बैंड है, फोर्टीन करोड़ का ये इशू है जो आपको सिर्फ एनएसई पे लिस्ट होता हुआ नजर आएगा, सिक्सटीन हंड्रेड का इसका लॉट साइज है। अगला इशू है दोस्तों डोलेक्स एग्रोटेक, फिफ्टीन टू ट्वेंटी दिसंबर के बीच में खुलेगा, थर्टी फाइव का प्राइस बैंड है, दस की फेस वैल्यू है, twenty four point three nine crore का इशू है, N S E S M पे लिस्ट होगा, फोर थाउजेंड का इसका लॉट साइज रखा गया है। और दोस्तों जो आखिरी इशू है वो जो ओपन होगा इसी वीक वो है उमा कन्वर्टर। सो ये आईपीओ भी ओपन होने वाला है from fifteen to twenty first, thirty three का प्राइस बैंड है, दस रुपये की फेस वैल्यू है, एटीन करोड़ का ये इशू है जो आपको एनएसई पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा ओनली, एंड फोर थाउजेंड का लॉट साइज है। तो ये जो भी दोस्तों आईपीओ अपकमिंग है उनके डिटेल वीडियो जल्द आपके साथ शेयर होंगे चैनल पे, तो बिल्कुल चैनल के साथ आप जुड़े रहिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले अपडेट्स मिल सके। बाकी आज कितना सब्सक्रिप्शन निकल के आता है सारे आईपीओ के अंदर हम बात करेंगे शाम में सब्सक्रिप्शन डेटा के ऊपर, तो वो भी वीडियो आने वाला है, तो नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखिएगा ताकि आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल सके। Thank you friends watching this video.